नमस्कार, conversation with Vivek Sharma, let's talk life and cinema. आज मैं आपको एक्टिंग, राइटिंग यानी Cinema से जुड़ी कुछ और बातें बताने आया हूँ, कुछ अपना एक्सपीरियंस शेयर करने आया हूँ। एक बहुत महत्वपूर्ण बात यह है कि बहुत सारे Actors और Writers फॉल्स सुर में scene लिखते और बोलते हैं। फॉल्स सुर क्या होता है? जो एक्चुअल scene का सुर नहीं है। जैसे मान लीजिए जहाँ पर आपको रेडियो की तरह अनाउंसमेंट नहीं करना, वहाँ आप करते हैं लीजिए पेश है आपके शहर में आज से एक नया सर्कस। ये टोन जो है वो फॉल्स है। या कई लोग जो शायरी बोलना शुरू करते हैं और अचानक एक कुछ अदा बना लेते हैं, और जब तुम मेरे करीब आए तो मैंने मुस्को, नहीं, ये सारे के सारे फॉल्स सुर हैं। फॉल्स सुर को हटाना है, इवन राइटिंग के टाइम पे, इवन शूटिंग के टाइम पे, इवन dialogue बोलने के टाइम पर। तो उसकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है, जब हम नॉर्मल रेगुलर बात करें, जैसे मैं अभी आपसे बात कर रहा हूँ तो मैं एकदम रेगुलर बात कर रहा हूँ, मगर जैसे ही scene हमारे पास आता है, हम scene देखते हैं, हम उसको dialogue की तरह बोलना शुरू कर देते हैं। नहीं, dialogue नहीं, आप scene का क्रक्स समझिए, क्या बोलना चाह रहा है। ये बोल रहा है कि ये लड़की जिसने मेरे साथ धोखा दिया है, मुझे धोखा दिया है, ये घर छोड़कर जा रही है और मैं उसे ब्लेम कर रहा हूँ। तो उसका सुर कैसे पकड़ा जाए, उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? भाषा पर कमांड, Speech, Diction. और ये घर बैठे हम इस लॉकडाउन के पीरियड में तो बहुत ही अच्छा कर सकते हैं। हमारे यहाँ तो एक से एक महान राइटर हुए हैं, मुंशी प्रेमचंद जी की कहानियाँ उठा लीजिए आप, शायरी की कोई बुक उठा लीजिए। इन दोनों में से पाँच-पाँच पेज आपको लिखना है और ज़ोर-ज़ोर से बोलना है, यानी गद्य और पद्य दोनों, यानी पोइट्री और आपका जो एक ऐसे की तरह लिखा हुआ है। अब देखिए उपन्यास में क्या होता है, वर्णन लिखा होता है कि वो गाय उस खेत के पास घास चर रही थी और वो लड़का वहाँ से निकल रहा था, उसने डंडा मारा, उसने ये किया, उसने ऐसा किया। उसके बाद dialogue आता है। जैसे ही dialogue आता है तो अब, अब सुर कैसे पकड़ा जाता है, अरे ओ कल्लू क्या कर रहे हो वहाँ पर। अब यहाँ पे स्लैंग भी आ गया, सुर भी आ गया। हमारे हाथ में जैसे scene आता है तो हम लोग बोलते हैं अरे ओ कल्लू क्या कर रहे हो वहाँ पर। नेचुरल सुर नहीं आता है। सुर पकड़ने के लिए सबसे पहले भाषा से दोस्ती कीजिए, अपने लोकल आसपास के कैरेक्टर्स को ऑब्जर्व कीजिए। ऑब्जर्वेशन और इमेजिनेशन को अगर आप मिला देंगे तो आप बहुत कमाल के और बहुत ही बढ़िया डिटेलिंग वाले, लेयर वाले एक्टर बनेंगे। Writers के लिए सिंपल वही चीज़ है। जनरली क्या होता है, बहुत सारे डायरेक्टर जो हैं वो राइटर नहीं होते हैं। तो मान लीजिए कोई राइटर से उसको scene मिला और उस scene का सुर अगर गलत पढ़ दिया गया, गलत तरीके से बता दिया गया, तो वो scene पूरा का पूरा बेसुर में शूट होता है। अब बहुत सारे Actors होते हैं जो बोलते हैं कि मैं डायरेक्टर्स एक्टर हूँ। अच्छी बात है, मगर आपके अंदर कम से कम Speech, Diction और लैंग्वेज का कमांड होना चाहिए जो डायरेक्टर जो है आपसे निकाल सके। तो आपको क्या करना है, पांच पेज डेली लिखना है और ज़ोर ज़ोर से बोलना है।
शायरी बोलनी है आपको। शायरी और ओल्ड सॉन्ग से ज़्यादा बेहतर मेथड ही नहीं है अपने Speech Diction ठीक करने के लिए और सुर पकड़ने के लिए, क्योंकि शायरी और गीत का सुर आप गलत कर ही नहीं सकते, आपको उसी सुर में ही बोलना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए कोई शायरी है कि रंग और नूर की बारात किसे पेश करूं, ये मुरादों की हंसी रात किसे पेश करूं। इसको आप ऐसे नहीं बोल सकते रंग और नूर की, रंग और नूर की बारात किसे, आप ऐसा बोल ही नहीं सकते। आपको उसी सुर में उसी इमोशन पर बोलना पड़ेगा। इससे दो बहुत बड़े काम होते हैं। एक, आपके अंदर का जो एक actor है इफेक्टिव तरीके से उठकर आने लगता है, उन शब्दों से, उन प्रोनाउंसिएशन से, उच्चारणों से आपकी दोस्ती होने लगती है। आपका विजुअल, आपका जो विजुअल मेमोरी है बहुत बहुत ज़्यादा इंप्रूव होने लगता है। आपको dialogue याद करने की प्रैक्टिस होने लगती है। तो पांच पेज आपको गद्य के, यानी आपको पैसेजेस लिखने हैं, आपको पोइट्री लिखनी है, शायरी लिखनी है और आपको एक ऐसे नुमा लिखना है। मैं हमेशा सबसे बोलता हूँ कि रोज़ एक घंटा रोज़ पढ़ने में, ज़ोर ज़ोर से उच्चारण करने में और लिखने में कंज्यूम कीजिए। इसे आप अपनी एक डिफ़ॉल्ट सेटिंग बना दीजिए कि सुबह उठते साथ आपको ये पांच काम करने हैं और सोने से पहले आपको ये पांच काम करने हैं। तो सुर पकड़ना। अभी मान लीजिए मैं आपसे बात कर रहा हूँ और अचानक मुझे कोई घंटी बजती है और दूध वाला आता है, कुछ आता है और दूध वाला मुझे बोलता है अरे भैया मार्केट तो धीरे धीरे खुलने लग गया है। तो उसने कुछ सोचा नहीं, वो जेन्युइन नेचुरल सुर में बात कर रहा है। मगर वही scene हमारे पास लिखित जब आता है तो हम अचानक कॉन्शियस हो जाते हैं। हमारे अंदर आता है कि अरे भैया पता है बाहर मार्केट में ना दुकानें खुल गई हैं, ये बनावटी सुर है। इसे ठीक करने के लिए आपको रोज़ लिखना, ज़ोर ज़ोर से बोलना, उच्चारित करना ही पड़ेगा। There is no other alternate. और हम इसमें काम चोरी करते हैं। देखिए Cinema में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम जैसे आ, होता ना कि ऑडिशन में हमें काम नहीं मिला, हम ऑडिशन, हमको लगता हमने तो ऑडिशन बहुत अच्छा दिया था। नहीं, हम Cinema से रोज़ाना टच में नहीं हैं। एक, हम अच्छी फिल्में नहीं देख रहे हैं, एक, हम बुक्स नहीं पढ़ रहे हैं, एक, हमारी भाषा से दोस्ती हो ही नहीं रही है। हम नीड बेस्ड करते हैं कि आज ऑडिशन है, इसकी ये रिक्वायरमेंट है, चलो वहाँ गए, ऑडिशन दिया, आ गए। तो हमको पता नहीं चलता कि हुआ क्या, हमने ऐसा क्या नहीं कहा जिसकी वजह से हमारा इंप्रेशन नहीं पड़ा। आप मेहनत नहीं कर रहे हैं, आप अपने ऊपर काम नहीं कर रहे हैं। आपको सिर्फ दो घंटे चुराने हैं। सुबह एक घंटा आप सात से आठ कर लीजिए, आठ से नौ कर लीजिए, शाम को आप कर लीजिए आठ से नौ कर लीजिए, नौ से दस कर लीजिए। और दूसरा, डेली अपने थॉट्स लिखिए, आज का दिन क्या था, मैं हूँ कौन, मैं क्या करना चाहता हूँ, क्या करना चाहती हूँ, मेरे मम्मी पापा से रिलेशन कैसे हैं, मेरे फलां दोस्त से रिलेशन कैसे हैं। जैसे हम पुराने ज़माने में डायरी लिखते थे, उससे क्या होता है कि थॉट में क्लैरिटी आती जाती है। थॉट में क्लैरिटी आती है। देखिए आप अपना लिखा हुआ जब भी पढ़ेंगे तो करेक्ट सुर लगेगा उसमें, मगर जब आप दूसरे का लिखा हुआ करेंगे तो आपका एक गलत सुर और फॉल्स सुर, जिसको मैं फॉल्स सुर बोलता हूँ, मैं अपनी फिजिकल वर्कशॉप में खुद सामने बैठ के बहुत सारे Actors के अंदर वो कमजोरियां दूर करता हूँ। उठना बैठना, कैसे पलटना है, कैसे देखना है, कैसे नज़र उठानी है, कैसे। दूसरा कम्युनिकेशन में एक और बात ध्यान से ना निकल जाए मेरे, फेंकना नहीं है वर्ड्स, आपको फेड इन करना है। आपको कोई भी वर्ड चिल्ला कर नहीं बोलना है। कोई भी देखिए सिंगर कभी ऐसा नहीं बोलता कि कोई भी गीत रंग और नूर कभी नहीं बोलेगा, रंग और नूर की। तो फेड इन करना आपको, इमोशन फेड इन करना, शब्द फेड इन करना, उच्चारण फेड इन करना। जो आप चार वैरायटी के ओम करते हैं तो उसको ओम ऐसा नहीं करना, ओम, आपकी आवाज़ भी ना कांपे, धीरे से आप फ्लो में जाएं। ये प्रैक्टिस करते करते बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आता है और आप सात दिन के अंदर फ़र्क देखेंगे कि आपका सुर बदल रहा है। अब जैसे आपकी कोई भी शायरी है, जैसे मान लीजिए अभी ख़त्म कहाँ हुआ है, अभी तो ज़ख्म हुआ है, इसको आप कितनी वैरायटी में बोल सकते हैं? अभी ख़त्म कहाँ हुआ है, अभी तो ज़ख्म हुआ है, अभी भैया ख़त्म कहाँ हुआ है, अभी तो जख्म हुआ है। आप कितने इमोशन, कितने वेरिएशंस में क्रिएट कर सकते हैं और आपको तुरंत समझ में आने लग जाएगा ये गलत जा रहा है, ये सही जा रहा है। इस शायरी को इसी अंदाज में कहा जा सकता है, इस dialogue को इसी अंदाज में पढ़ा जा सकता है। तो जैसे जैसे आप अपने थॉट्स लिखते जाएंगे, जैसे जैसे आप रोज़ लिखने की, देखिए विजुअल, पुराने लोग बोलते थे ना लिख के याद करो, विजुअल मेमोरी बहुत स्ट्रांग होती है, आपका लिखा हुआ आपको याद रह जाएगा। इवन जब मैं उत्तम जी के पास गया, म्यूज़िक डायरेक्टर, सबसे one of the best music director, और उनको मैंने कहा कि सर ये गाने करने हैं अपने को, तो उन्होंने कहा कि विवेक जी ये गाने ना मुझे लिखवा दीजिए, मैं अपने गुरमुखी में लिखूंगा तो ये गाने मेरे हो जाएंगे। तो देखिए कितनी बढ़िया बात उन्होंने कही कि अपने हाथ से उन्होंने गुरमुखी में लिखना शुरू किया और वो एक बार में उनको याद हो गया। इवन कई बड़े Actors होते हैं, स्टार्स होते हैं, जो सेट पे पेन पेपर लेके scene अपने हाथ से अपने पेपर में लिखते हैं। तो आप घर बैठे ही क्यों नहीं कर सकते? बनी हुई फिल्मों के scene को कॉपी करने की कोशिश मत कीजिए, आप गलत एक्टर बन जाएंगे। हमारे यहाँ जो Actors हैं उनको उतने नुआंसेस और लेयरिंग की शायद ना समझ है ना वो कर रहे हैं, इसीलिए Cinema ओवरऑल परफॉर्मिंग आर्ट की तरफ ज़्यादा इंक्लाइंड नहीं है, क्राफ्ट की तरफ ज़्यादा इंक्लाइंड नहीं है। मैं चाहता हूं कि आप सब जो आने वाले हैं, जो आ रहे हैं, वो बहुत बेहतरीन कलाकार बनकर आएँ। ऐसा कि हम डायरेक्टर्स को देख के लगे, आपसे मिलकर लगे अरे गजब क्या तैयारी करके आया है ये। तो लिखना शुरू कीजिए, सुर पकड़ना शुरू कीजिए। सुर पकड़ना मतलब इवन बॉडी लैंग्वेज में होता है। अब मैं खैर आपको इन वीडियोस में बॉडी लैंग्वेज और उन सारी बातों को नहीं बता सकता क्योंकि फिजिकली हमको बैठकर समझना और बोलना पड़ता है। अभी लॉकडाउन के बाद मेरी वर्कशॉप्स होंगी तो आप बिल्कुल आमंत्रित हैं, आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं उसमें। मगर सुर पकड़ने के लिए भाषा से जुड़ना शुरू कीजिए, लिखना शुरू कीजिए, ज़ोर ज़ोर से बोलना शुरू कीजिए। मंत्रोच्चारण हुआ, कुरान की आयतें हुई, बाइबल के फ्रेजेस हुए, गुरु अपने गुरु ग्रंथ साहिब के कोई फ्रेजेस हुए, आपको जिसमें ठीक लगता है आप बोलना शुरू कीजिए। याद रखिए ये हिंदी Cinema है। हिंदी Cinema में अगर आपकी हिंदी अच्छी नहीं है तो बहुत मुश्किल होने वाली है। शब्दों का उच्चारण पूरा होना चाहिए। मंत्रोच्चारण में वही है, आप गलत मंत्र पढ़ नहीं सकते। ओम कारम बिंदु संयुक्तम नित्यम ध्यायन्ति योगिनः कामदम मोक्षदम चैव ओमकाराय नमो नमः।
अब इसको आप जल्दी बात ओमकारा जल्दी बोलेंगे आप, कोई मीनिंग नहीं रहेगा। तो गज़ल, शेर, नज्म, शायरी, इनको पढ़ेंगे तो आपकी प्लेसिंग करेक्ट होती जाएगी, आपका सुर करेक्ट होता जाएगा। मेरे बहुत सारे दोस्त हैं, बहुत अच्छे अच्छे Actors हैं, मगर फिर भी वो क्या होता है, कई बार कॉन्शियस हो जाते हैं हम लोग। तो वो रीडिंग की जैसे आकाशवाणी, ये आकाशवाणी लीजिए पेश है आपके सामने अगला गाना। नहीं, एक एक्टर अगर पूरी फिल्म में अस्सी scene होते हैं तो अस्सी scene में अलग अलग सुर में बात करेगा। वो अपने फादर से ऐसी बात नहीं करेगा, अपनी माँ से अलग बात करेगा, अपनी प्रेमिका से अलग बात करेगा। तो वो सुर पकड़ने के लिए अभी से कॉन्शियस हो जाइए, अपना माइंड ओपन कर लीजिए, लिखना, ज़ोर ज़ोर से बोलना और शायरी का उच्चारण करना शुरू कीजिए। जैसे मेरी शायरी की बुक है मोहब्बत उर्दू है, उसमें मैंने बहुत सिंपल तरीके से फ्रेजिंग की हुई है। आप निदा फाजली साहब की शायरी बुक ले सकते हैं, आप जो भी शायर आपको पसंद है, पृथ्वी थिएटर में बहुत सारी किताबें मिल जाती हैं। मेहनत कीजिए। जैसे हम स्कूल जाते हैं तो मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सारे सब्जेक्ट पढ़ते हैं। अभी क्या हो गया है, ऑडिशन आ रहा है तो हम बस उस, उस पैरामीटर में अपने आप को प्रिपेयर करते हैं, तो इसलिए आपको काम नहीं मिलता है, क्योंकि आपने अपने अंदर Cinema से कनेक्ट नहीं बनाया, आपका सुर Cinema से जुड़ा नहीं है, आपका सुर भाषा से जुड़ा नहीं है, आपकी बॉडी लैंग्वेज की जो टोन होनी चाहिए वो सही नहीं है। तो आज से शुरू कीजिए आप बोलना, लिखना, ज़ोर ज़ोर से उच्चारण करना, मंत्रों का उच्चारण करना, ओम, डॉग बार्किंग भूलना नहीं, क्योंकि आवाज़ में बॉडी नहीं हुई और अगर मैं क्या बोल रहा हूँ उसका डाइंग नोट समझ में नहीं आया तो पर्पज़ नहीं होगा। ओम वगैरह बोलने से क्या होता है, हमारी ब्रीदिंग भी इंप्रूव होती है, हम धीरे धीरे हमारी सांस स्ट्रांग होती है, हम लंबे लंबे dialogue भी बोल पाएंगे। तो सुर पकड़ना सीखिए, सुर पकड़ने की अभी से प्रैक्टिस करना शुरू कीजिए। और शेरो शायरी, पुराने गाने सबसे बेहतरीन मेथड है उसे इम्प्रूव करने के लिए। तो बिना समय गंवाए आज से शुरू कर दीजिए और कुछ अच्छी शायरी वगैरह बोलिए, चाहे मेरी शायरी बुक से हो, चाहे कहीं से भी बोलिए। मुझे टैग कीजिए, चाहे इंस्टाग्राम में, चाहे फेसबुक पे, चाहे ट्विटर पे। मैं देखूंगा, सुनूंगा और जिसका भी मुझे काम अच्छा लगा। अच्छा, मैं आपको बताऊं कि कुछ Actors ने इंस्टाग्राम में मुझे टैग किया है, क्योंकि जो मैंने लास्ट टाइम मोनोलॉग दिया था, मैं जितनी बार भी अपनी माँ की मृत्यु को याद करता हूँ, उसमें बहुत अच्छा प्रयास किया है सबने। अभी भी फेस बना रहे हैं कुछ लोग जो हैं वो आ, ऐसा कुछ फेस बनाते हैं। नहीं, जितना आंखों से और वॉइस से आप एक्टिंग करेंगे उतना ज़्यादा आप इफेक्टिव एक्टर बनेंगे। ये शब्द याद रखिए, इफेक्टिव एक्टर। इफेक्टिव एक्टर वही होता है जिसे Cinema की पूरी समझ होती है, स्क्रिप्ट की समझ होती है, कैरेक्टराइजेशन की समझ होती है और सही सुर में करना है आपको। बहुत सारे लोग जो हैं वो सही सुर नहीं पकड़ पाते क्योंकि बहुत टाइम से उन्होंने लिखा नहीं है। आप अपने थॉट्स लिखिए और उनको बोलिए। आप देखना जैसे जैसे आप अपने ही इमोशन से जुड़ना शुरू करेंगे ना, थोड़ा ऑकवर्ड लगेगा आपको कि ये बोलूँ, ये लिखूँ कि नहीं, ये इसका वीडियो बनाऊँ कि नहीं, लोग क्या सोचेंगे, क्या मेरे मन में चल रहा है, मेरी फीलिंग्स उसके लिए क्या हैं। नहीं, लिखिए, इसी ऑकवर्ड इमोशन को यूटिलाइज कीजिए, सुर पकड़ना सीखिए।
रंग और नूर की बारात किसे पेश करूं, ये मुरादों की हंसी रात किसे पेश करूं। रंग और नूर की बारात किसे पेश करूं, ये आप बोल ही नहीं सकते, कर ही नहीं सकते। समझ रहे हैं आप मेरी बात? मंत्रोच्चारण, शेरो शायरी, गद्य पद्य सबको बोल बोल कर, जोर जोर से बोलकर लिखते जाना है। और उसके बाद आप धीरे धीरे देखेंगे कि आपके अंदर की थॉट प्रोसेस बहुत बढ़िया और बहुत क्लीन होती जा रही है, क्लैरिटी आती जा रही है। आपकी भाषा में जैसे जैसे आपका कमांड आएगा ना, आप बहुत अच्छे, निर्भीक, बिना डरे हुए एक्टर बनेंगे। तो आप शुरू कीजिए इसको। सुर पकड़ना, याद रखिए वर्ड सुर पकड़ना। आपका सुर अभी बहका हुआ है, आपका सुर Cinema से जुड़ना चाहिए, आपका सुर उस character से जुड़ना चाहिए। एकदम सटीक तरीके से बोलना है आपको, कहीं भी बिना भटके। मैं आपको नेक्स्ट वीक और भी कुछ इंटरेस्टिंग मोनोलॉग्स वगैरह दूंगा। मेरे YouTube channel FilmZone CREATIONS LLP को सब्सक्राइब करके रखिए, देखते रहिए। हम मिलते रहेंगे और कुछ इंटरेस्टिंग बातें करते रहेंगे। तब तक जय हिंद।